प्रीविएस वीडियो लेक्चर देवेच असे रूंबस बारे जाने असे ते आज विद्यार्थियो असे रिक्टेंगल निया प्रॉपर्टी इस डिया ने उस बारे जानांगे ते रिक्टेंगल रिक्टेंगल तो पाफ हुंता है आयत ठीक है रिक्टेंगल नो पंजाबी आयत बीज तो सबक्तों पहला थे दिखो आयत हूं दी की है आयत ये चार साइड़ा हूं दिया है चार साइड़ा हूं दिया ने लतबगर अगर तुसे उन्हों ड्रॉऑ करना वे इस तरह थोई गी तो एत वर्डी आयत बनगी है इस विच अंनी पुझाh ज़दियाने ववद्यार्थ यो बराबर होंतियाने जारे दे इंडीर एंगल होंते ने और सारे दे सारे एंगल जड़या उन 90-degrees होंते है ठीक है अमों सामने दियां पूजा मतला ए वाली पुजा इस दे बराबर आएकी और ए वाली सानम पूजामा अमों सामने, तो एक A, B, C, D की है, एक rectangle है, और इस rectangle दे वेचे, अमों सामने दियां पुझामा की हों दियाने, बराबर हों दियाने, opposite side जिनियाने, और congruent हों दियाने, ठीक है, इसे fourth point देता हुए, ओके, opposite side एक दुझे दे parallel भी हों दियाने, यानिके, A, B जड़ा हो, C, D दे parallel होएगा, तो AD जड़ा है, वो BC दे parallel होएगा, ठीक है, उस तो बाद विद्यार्थियों थे, अगर आसी A, C दे नाड मिलादने हां, ठीक है, A, के दे नाड, C दे नाड मिलादने हां, तो A आनू बच्चो आसी विकरन आख दे हां, जानिके, इसा diagonal, तो diagonal ले दे वेच, बराबर होएगा, अगर O, ते कट रहा, तो O, A जड़ा है, O, C दे बराबर होएगा, ठीक है, तो, एदे यहां प्रापर्टी साने, एना प्रापर्टी स्थे विच्चो दो प्रापर्टी, के इदे विच हर एंगल है, 90 डिग्री दा होँदा है, ते इदे विकरन जड़े वह गराबर हों देहां मतलब डाइगनल बराबर हों देहां ओसी बिच्छों पहला प्रूफ करांगे तो उस विच्छ सब तो पहली प्रॉपर्टी जड़े से मतलब प्रूफ करन लगे हैं वह है कि आयत दे हरे एक एंगल जड़े ने ओ 90 डिगरी ते हम देहां पर लाइज तरी के न दुमिटर सी ट्राव करूंगे एए ए बी सी टे डीक रिक्टैंगल है जड़े में बेचे चारों ुकोण si के चारों कोन जड़े ने क्ले ने ओंगरेंड हनदेहां ठीक है तो सारे कोंड बराबर होन करके बराबर होन करके की होएगा A V A हो गया A V A मान सकते हो A V A एंगल मान सकते हो A V A एंगल हो सकते है क्योंकि सारे आपस दे विछ बराबर होन तो यह आगया 4 A ठीक है यहां मतलब एंगल यह आप मोल जड़ा है वो कितना आ गया विच्छो नबे डिग्री दे बराबर हो गया यह तवाड़ी बुक दे वेच प्रॉपर्टी नंबर वन ठीक है आयतना रिलेटेड पेज नंबर 52 दे उपर मजूद है ठीक है तुसी यह प्रॉपर्टी हों तो और इकॉल डाइग्जल टेड़ेने हो इकॉल होंदेने के दे होंदेने रिक्टेंगल दे तौ बात्यारत है अगर तुसी रिक्टाइंगल देख दाइग्नल नू प्रॉफि करना है तो सभ्तो पहला काम होईगा तुसी इत्ध से रिक्टैंगल कंसीटर करूंगे A, B, C ते T, ठीक है एदे बीच A नूँ तुसी C दे नाल इस तरीके ना बच्चों जॉइन करवा दूँगे ते B नूँ बच्चों D दे नाल जॉइन कर दूँगे ओके तो अनू पता है दे अंदरूनी कोण होन असी दासी चुके हां कि 90 डीडीडी ने होन दे ने प्रूफ भी कर देता है ठीक है तो एदे बेच वदियार्थियो 802 ट्रेंगल हमागे ठीक है केड़ी ट्रेंगल हमागे एदे बेच सब तो पहला 80 ट्रेंगल लेंगे या D, B, A ठीक है D, B, A तो तुसे कोई भी ट्रेंगल है चलो इद्दा कर दे D, A, B ट्रेंगल हमागे ठीक है जिदे बेच आइंगल जिड़ा है वो 90 डीडीडीड़ा है तो इदने विच्छो एक ट्रेंगल होना नहीं है अते ट्रेंगल साथे को होएगी ट्रेंगल है जी C, B, A यानिके आवले दो कोण जिड़े ने C, consider कर दे हुए दो ट्रेंगल बना लिए हैं जो कि common base थे हैं common base के डाहे देविच संजा base संजा base है देविच A, B है मतलब एक इस तरीके नाड़ है जिनों थोड़ा मैं elaborate करता है तोड़ा इनो simplify करता है तो इस तरीके ना बनना है A, A हो गया A, B हो गया A, D point है ठीक है और इदरो ट्रेंगल A बन गई ठीक है तो D, A, B और दूसरी की हो गई C, B, A ओके तो A बच्चो congruent था हुन प्रूफ कारी सकते हो क्योंके तो अनुपता है के जिड़ा A, D है A, D, A दी पुझा ठीक है और इदरो C, B हो जड़ाने ये दोनों बराबर है आवली और ये वाली आमों सामड़े दिया पुझामा बराबर हो दिया तो अनुप पुझामा जिनों आपा करने है AB सांजी पुझा भी है AB जड़ा है AB दे बराबर है सांजी पुझा आगी ठीक है फैकिंड लिए दे विच A कौन की है 90 डिग्री दा ठीक है किना कौन है 90 डिग्री दा तुसी इन्हों सिंप्लिफाई करना है ते इन्हों Angle 1 लेलो इन्हों Angle 2 लेलो तो Angle 1 जड़ा है वो 2 दे बराबर है Each of 90 डिग्री ओके इट मीन्स तो अडियां ए दोनों ट्रेंगल आपस दे विच होगी है विचों कॉन्गुरेंट ठीक है की होगी है कॉन्गुरेंट होगी है अगर एकॉन्गुरेंट ट्रेंगल ने तो by CPCT CPCT ता मतलब होगा है corresponding parts of गुरेंट ट्रेंगल यर एकुल ठीक है पंजाबी चुकॉन्गुरेंट सी कॉन्गुरेंट होगी होगी है तो by CPCT corresponding parts केड़े होगा है बाकी केड़े बचे एक BD बचा यादे AC बचा यह ना मतलब BD जड़ा है वो AC दे बराबर होएगा तो BD है कि BD यह दे विछ डाइगनल है और AC की है AC भी डाइगनल है इत मीन्स इते विकारण की है बराबर हो गया तो इस तरह आँसी प्रूफ कर देता है कि डाइगनल जड़े ने वो बराबर हों दे हन ओके तो दोनों आर्टीकल साड़े कवर हो गया इनानों बच्छों चंगी तरह तो उसी करना है तो इदे नाल रिलेटेड हों कुछ यहरे वेच ओपी आर बच्छों ऑफ्र आइंगल जड़ा है वो 32 गेवन है तो सब तो पहला तो उसी ट्रेंगल बंाऊंगे पी क्यों आर एस ठीक है तो इदे वेच पी नुं आर्दे नाले इस तरह ज़ाइन गीता होया है यहाँ पी ओ पी है, उपी नहीं है, क्याँ पी आर, ठीक है, क्याँ पी आर एंगल जिड़ा है वो 32 डिग्री है, और इन्ती डिग्रीदा दिता है, आ हम्हों पते है यह 90 डिग्रीदा कोशनों होगा, find out की करना है PR क्यों PR क्यों मतलब ए वाला एंगल तो सी find out करना है ठीक है तो इन्हों मैं X माल ले न तो आनू बता है इस थेक triangle बंदी परी देखो triangle P क्यों R तो triangle दा शाहिद आनू बता होएगा कि अंदरूनी कोना दा जोड जेडा है वो 180 degree होंदा है और अंदरूनी कोना दा जोड अगर असी कटना होवे तब बच्चों ए फार्मूला नूट कर लो ए फार्मूला होंदा है तो अडिव कताब ची शाहिद नहीं होएगा ए फार्मूला होंदा है N-2 गुणा 180 degree ठीक है इथे N पुझा आमा दा जोड है N पुझा आमा दी value है जि इतने ही जेकर केसे दिया है चार बुझा हमा हुण 4- 2 गुणा 180 degree ठीक होवेगा ओके यह फार्मूला सारे बिच्चा ने हार्खना N-2 इंटू 180 यहां अंदरूनी कोना दा जोड दा फार्मूला अंदरूनी कोना दा जोड दा फार्मूला दा जोड थे फार्मूले तो गड बड़ा इंपॉर्टेंट अगे जाके भी काम आऊगा पिछले साल क्लास विच सी मतलब वाड़ी बुक दे वेच इस साल अगे देखना पहेगा ठीक है असी देख रहे हैं जिदने इसाल पता लगे क्योंकि हले फिल्हाग का नहीं आया प्र फार्मुला देखना है ओक तो ऐ रहर वेच भचो अंद्रूणी कोना था जोड यूरों के रहे बराबर आगया देखो अंद्रूणी कोने थे क्योंकि być 3 पुछ Puny है तो 3 पुछ दे वेच बती डीग्री जम्ह नवबए डीग्री तूनी क्या insectूरे दिए लाट और्ग इ ठीक है तो 180-2-90 माइनस माइनस हो गया प्लस तो पहला जहां तुसी दे बिच्छो दूसी यहां दोनों माइनस माइनस पहला जोड़ूंगे फिर उस तो बाइनस करूंगे तो फिटी डिग्री जड़ा है एंगल यह वाला प्यार क्योंगे तो दिस इस एक्जांबल नंबर 3.11 नाओ यहां गूंग तो दो दी एक्जांबल नंबर 3.12 तो 3.12 दे विच्छ तूसी देख साकते हो इत्थे बिच्छो तो आनू एक A B C D एक आयत दती है आयता मतला हुंदा है रिक्तेंगल ठीक है रिक्तेंगल के बन है A B C D तो वी विल रिक्तेंगल है तो दिस इस यूर A B C D रिक्तेंगल ओके तो एस रिक्तेंगल दे वेच्छ से एक्स दे वाई दी वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो दो आनू साइडा घिवान ने एक्चुल वेच्छ ठीक है तो एह है 2Y-3 एह है 5 दे बराबर और एह है 24 और एक इना द 5-1-2 ए एक्स माइमस सवान थीक है थे से होन बन देखो एकी तो ऑन्वन पाता है कि आमा सामने दियां पुझा मा की होंँ दियां ने बराबर हों की मिले हैं रिक्टेंगल केडियां होगी है देखो एक होगी AD इडे निए BC दे बराबर होएक है थे AB जड़ा है OCD दे बरा जो मार्थ दये बदल गया, नहीं भच हो U Villas양 सफ़ा है, बस त्री हो गया, तो A8 दे बराबर आगया, एत्वं था मुले आ गया, इत्वं 21 0 2 बदर है up जो बड़ए चार चारकत दुनी 8 ऊंदे अनर्स्वाइब एक उद्दयृ गया, इतने भच हो, पता पंजू पांजू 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 ता प्राबत होवेगा ठीक है तो एक्स फाइव आ गया और वाई किन्ना हो गया पोर हो गया ओके तो दिस आएज दियां बराबर हुँ भी आँए ठीक है उस तोबार एक्वाईल लंबर 3.13 है यूदे वेच बचो रेंट एक फिगर है रेंट के लिए है rectangle ही है ठीक है तो रिक्टेंगल देविच एदे diagonal जीड़े ने O ते मीट कर दे हां तो के एक rent R T N T ठीक है तो आ होगा बच्छो यूँदे rectangle दे करन जीड़े कित्थे मीट कर रहे है O पॉइंट दे उपर जी तो आनों की पुछा है find find करना x दी value find out करनी है इते लिखे लेना find x ठीक है find x ते वदियार्थियो असी होनी पड़े आसी के आयत दे विकरन हों देने बराबर ते एक दूझे नों कर देने sum दुपाजित एदा मतलव इथे rn जिड़ा है ओ पहली गलता हो गया te दे बराबर होएगा ते इना दा half इना दा अदा जानी के rn दा half जिड़ा है ओ or होगया ते te दा half जिड़ा है ओ oe जाँ ot होएगा ठीक है तो ot दे बराबर आएगा तो इथे or the value यह तो अनुझे गिवन एक्चुल दे वेज़े इथे value जड़िया ने गिवन है यह है गिया 3x plus 4 और दूसरी है 2x plus 7 ठीक है तो 3x plus 4 equal to 2x plus 7 एथो 2x नो दूसरी साइड लेके जाओंगे यह माइनस दे हो जानगे ठीक है और 4 नो दूसरी साइड लेके है वो माइनस दे हो गया चार माइनस सारी 7 मा एक्स दे बराबर आगया इतमींस थो एक्स दा मोल जड़ा है वो 3 दे बराबर आएगा तो एस ही इग्जामपल रिलेटेट टू रिक्टैंगल ठीक है रिक्टैंगल दिया प्रॉपर्टी जरी चंगी तरह कर लें याद रखना सारी यह साइड बराबर हों दिया ने ठीक ह यानि के बाइसेक्ट कर देने इच अदर और लेंथ होना दी इक्वल हुंदी है ठीक है उस तो बाद डाइग्णल दी लेंथ यह जाद रखना की बराबर हुंदी है जो दो नों फिक कट दे भी है कटन तो बाद भी हो फिर आपस दे बिच बराबर होंगे एदा मालों OD भी सेक्व बीचों च्पिक हैगा है उस तो बाद यह एक साइस फिर स्युरू होएगी properties of square sort की है श्री साइटने बराबर होँ दिया कि की होड़या ने सारी यहीं साइड़याहें कि हो बराबर दो साइड एवली आउ डी इवली साइड और यह वह वाली सायड सारियां भी बराबर होंगे दे विकरण जड़ेने होंगे बराबर है नोट कर ले ना विकरण भी एक दूज़ेनों की कर देने लोना दी लंबाई एक कोजी होंदी है ते एक दूज़ेनों 90 डिगरी दे उपर सामदोपाजीत कर दे हन ठीक है ढखे एक कर दे हन सामदोपाजीत कर दे हन ठीक है देखो रोंबस ते लिए विक आए वरक दे विक की फरक हुंदा है रोंबस यानिके सामचतर पुच की बराबर होंदी थी हने पर फरक से रफ एदे बीच भी डाइगनल एक दूझे नो 90 डीग्री ते ही बाइसेक्ट कर दे हन, ठीक है? सिरब फरक किया थे के दे बीच डाइगनल बराबर नहीं होगा यह दोना जी फरक है रोंबस रोंबस यानि के सामचतर पुछ और केर मतलब के वरक दोना दे बीच बच्चो ए फरक होंदा है इस गल्दा तुसी खास यान है रखना है यह तो अड़ी बच्चो एक्सरसाइज तो पहला जिनना भी एक्जांपल ने जिनिया भी प्रॉपर्टीस ने वह कवर हो गया उसको बाद यह सी हुन एक्सरसाइज नंबर 3.2 करांगे यह नों बच्चो सार्या ने आपनी कापी देव पर नोट कर लेड़ा है थैंक्यू वेरी मच